आप देख रहे हैं आरपी केपी इंडिया न्यूज मेडाद हास्पिटल के पीड़तों के साथ सीवसेन ने लगाया सासन पर सासन पर आरोप क्या पीड़ीत परिवार की जान चली जाएगी तब पुलिस हरकत में आएगी कनहियत इवारी जवलपोर सीवसेन प्रदेश प्रवक्ता पंदित कनहियत रामकरह स्थिवारी के साथ पुलिस अदिक्षक कर्याले में पुलिस महारीक्षक के नाम एक पत्र दीएसपी पूनम पांडे को सौपा जिसमें पिडित सिवराग सिंग थाकूर असोग थाकूर ने बताया कि मेडाज हास्पिटल आधारताल का भूस्वामी और बिल्डिंग मालिक है और मेरा डाक्तर विवेक गुपता के साथ किरायदार के नाते एग्रिमेंट हुआ था परंतु अरोपी डाक्तर विवेक गुपता ने मेरे साथ धोखा धड़ी कर अपने गुर्गों के साथ गैर कानूनी तरीके से बीना मेरी अनमती और बीना मेरी जानकारी के सर्यन प्रचकर मेडाज हास्पिटल आधारता किराय पर दे दिया जिस पर मेरी सिकायत में परंतु उस मामले में सभी पांचों आरोपी आज दिनां तक फरार हैं जिने जोड़ने का कोई प्रयास नहीं किया जा रहा है प्रदेश्ट्रवक्ता कनहिया तिवारी ने आकोज ज़दाते हुए कहा कि इन फरार औरोपियों को तत्काल गिरप्चार किया जाए यदि गिरप्चार नहीं कर सकते हैं तो इनसे पुड़ीत परवार को जान का खतरा है इन्हें सुरक्षा प्रदान की जाए शिकायच सौपने वालों में पंदिल्स करहिया रामकर्षितिवारी प्रदेश्ट वक्ता सिर्सेना चलन बारी जिलाज्यक विकास तरासे नगरज्यक किसरा वर्ग तसक प्यूरित पर्षितिवराचिंग खाकुर उपस्चित रहे रिपोर्ट मुराई लार्तिवारी आरपी केपी इंडिया नूज जवलपूर कि इस समस्था जो है वही पुरानी समस्था है कि फरार आरोपियों को गरफ्तार करने की मांग की जा रही है बिड़ाथ अस्पताल पर जो इस्ट्री शीटोरों के द्वारा कब्जा करने का हड़पने का प्रयास चल रहा है उनके मालिक को धंकाया जाता है उनको परिशान किया जाता है उससे प्रतारित हो करके विगत दो महाँस्ति हम लोग नयाए की मांग कर रहे हैं और इस बार ह से अन्य लोगों की संपत्य कुर्प की जाए और उनका पुरानी भी कारेकाल जो उन्होंने पहले भी कोई गठना करी होगी उनके अपनी पुरानी हिस्ट्री होगी जाए उसमें डॉक्टर विवेग गुपता हो चाहे रहमान अली हो चाहे उनके साथ की बुर्गें हो सबकी हिस्ट्री निकाल करके उनके पर कठोल से कठोल कारवाई की जाए और जब परिवार होस्पिटल में बैठ रहे जाए तो उन्हें किसी कार से कोई प्रतारिट ना करें ना ही दम की दे उसी मांग को लेकर के हम लोग ने महोदया को गयापन दिया है और उन्होंने